हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Indar Kashyap, स्वागत है आपका मेरे youtube चैनल पे। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं online exam tips and tricks के बारे में। ये वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इससे हो सकता है कि आपको एक ऐसे tips and tricks के बारे में पता चल जाए जो शायद आप नहीं जानते हो। तो गाइज इस वीडियो को पूरा देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूं कि online exams से रिलेटेड जितने भी क्वेरीज हैं आपके माइंड में वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। तो गाइज कुछ भी स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर ये वीडियो देखने वाले आप एक टीचर हो तो प्लीज़ इस वीडियो को यहीं स्टॉप कर दो, आपको ये वीडियो आगे देखने की जरूरत नहीं है। और अगर आप एक फर्स्ट बेंचर हो तब भी इस वीडियो को यहीं स्टॉप कर दो, आपको ये चीज़ देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फालतू में आपकी जलेगी और आप लास्ट में कमेंट में ज्ञान दोगे और इस वीडियो को डिसलाइक करके चले जाओगे, जो कि मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता हूं। तो कृपया करके आप इस वीडियो को यहीं स्टॉप कर दें। और भैया अगर आप एक लास्ट बेंचर हो तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखो, आपको मिस करने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो को अंत तक देखो और मजे करो। तो गाइस सबसे पहला सवाल जो आप लोगों के माइंड में आता होगा कि online exams होता क्या है और ये कैसे होता है। तो गाइस देखो, online exams का मतलब होता है कि वैसा एग्जाम जो आप घर पे बैठ के दोगे, मतलब अपने क्लासरूम में जो आप एग्जाम देते हो उसके जगह पे आप अपने घर में ही बैठ के एग्जाम दोगे, अपने लैपटॉप, मोबाइल या कंप्यूटर के थ्रू। तो अब बात करते हैं कि online exams आखिर होते कैसे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आपको मैं बताता हूँ। देखो, बहुत सारे यूनिवर्सिटी जो होते हैं वो आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करवाते हैं आपके लैपटॉप कंप्यूटर में, मतलब कि उस सॉफ्टवेयर के थ्रू ही आपका एग्जाम होगा। और वो सॉफ्टवेयर जो है एआई बेस्ड होता है, मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मतलब कि वो सॉफ्टवेयर ऐसा होता है जो आपके फेस को डिटेक्ट कर सकता है, आपको पहचान सकता है। अगर आप एग्जाम दे रहे हो और आप सोचते हो कि उठ के मैं अपने चेयर से दूसरे जगह चला जाऊं, तो वो आपके फेस को डिटेक्ट कर रहा है। अगर आपका फेस कैमरा के सामने नहीं आएगा तो वो आपका एग्जाम जो है कैंसिल कर देगा ऑटोमेटिक। और दूसरी बात कि वो सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो आपके स्क्रीन को भी कैप्चर करते हैं, मतलब आपके स्क्रीन को वो एक्सेस करके रखते हैं। आप ऑन स्क्रीन क्या कर रहे हो, किसी दूसरे टैब को तो नहीं खोल रहे हो, या आपके स्क्रीन पे कोई दूसरा पॉपअप तो नहीं आ रहा, ये सारे चीज़ों का ध्यान रखता है वो सॉफ्टवेयर। इसको प्रॉक्टर्ड एग्जाम कहते हैं। प्लस आपके माइक्रोफोन को भी वो एक्सेस करते हैं, मतलब कि अगर आप मान लो एग्जाम दे रहे हो तो आप सोचोगे क्या कि यार घर बैठ के एग्जाम देना तो मैं कॉल पे किसी को बोल दूंगा, मतलब जो सामने क्वेश्चन दिखेगा स्क्रीन पे वो पढ़ के मैं अपने दोस्त को बोल दूंगा और वो वहां से मुझे बता देगा। तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि आपका माइक्रोफोन जो है वो भी एक्सेस रहता है, आप जो भी बोलोगे वो चीज़ उनको सुनाई देगा। मतलब कि सामने वहां पे एक टीचर बैठा हुआ है जो आपके ऊपर नजर रखा हुआ है, अगर आप कुछ भी गलत एक्टिविटी करते हो तो वो तुरंत आपके एग्जाम को कैंसिल कर सकता है या फिर आपको एक वार्निंग दे करके छोड़ भी सकता है। मतलब कि ये टोटली उस टीचर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको वार्निंग देना है या आपके एग्जाम को कैंसिल करना है, सारा कंट्रोल उसके हाथ में है। तो गाइज वैसे सॉफ्टवेयर को यूज़ करके आप cheating कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि जब क्लासरूम में एग्जाम होता था, जो ऑफलाइन एग्जाम होता था, उस टाइम पे तो यार तुम लोग रुके नहीं चोरी करने से, तो यार जब घर बैठ के एग्जाम देना है तो फिर क्यों रुकोगे? सीधी सी बात है, जाहिर सी बात है कि आप लोग चोरी जरूर करोगे, कोई भी करेगा, क्योंकि वो कोई ना कोई रास्ता ढूंढ ही लेगा जिसके थ्रू वो चोरी कर सकता है। और बहुत बार स्टूडेंट्स को ऐसा भी बोला जाता है कि तुम्हारे पीछे एक मिरर होना चाहिए। जैसे कि मान लो मैं एग्जाम दे रहा हूँ, जैसे मैं अभी बैठ के आपसे बात कर रहा हूँ वैसे ही एग्जाम दे रहा हूँ, और सामने मेरा यहाँ पे कंप्यूटर है या फिर लैपटॉप है, यहाँ पे जो कैमरा है वो मुझे देख रहा है, लेकिन मेरे पीछे जो है मेरे बैकग्राउंड में एक मिरर लगाने के लिए बोला जा सकता है। उससे क्या होगा कि अगर मेरे कंप्यूटर के पीछे जो मेरा जहाँ कैमरा है वहाँ अगर उसके पीछे में अगर कोई है तो वो चीज़ उन लोगों को मिरर में दिखेगा और वो चीज़ इस पर भी नज़र रख पाएंगे। इसलिए बहुत बार ऐसा भी बोला जाता है प्रॉक्टर्ड एग्जाम में कि आपको पीछे एक मिरर रखना है। बट यार इतने सारे टेंशन, मतलब एग्जाम देने के लिए इतना सारा टेंशन, समझ रहे हो, मतलब कि कुछ बोल नहीं सकते हो, उस टैब को छोड़ के दूसरे टैब में जाने की तो बात दूर की बात है, आप उस टैब को क्लोज भी नहीं कर सकते हो। तो यार इससे बेटर तो हमारा जो क्लासरूम में एग्जाम होता था वही बेटर था। बट फिर भी आप लोग टेंशन मत लो, क्योंकि ये जो मिरर वाला जो मैंने बताया, ये मिरर वाला सिस्टम इंडिया में तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो इंडिया के आधे बच्चे तो यही बोलेंगे कि मेरे घर में मिरर ही नहीं है, और हमारी गवर्नमेंट इतनी गरीब है कि उसको ये बात माननी पड़ेगी। तो गाइज ये तो कुछ थे कि एग्जाम होते कैसे हैं या online exams होता क्या है। अब बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन के बारे में जो आपके माइंड में आता होगा कि क्या online exams में cheating possible है। तो इसका आंसर है कि हाँ, बिल्कुल कर सकते हो, अगर आप चाहो तो कुछ भी कर सकते हो। लेकिन मैं आपको एक बात क्लियर बता देना चाहता हूँ कि सिर्फ पास मार्क्स के लिए, मतलब कि ये सारे चीज आप करके सिर्फ पास मार्क्स ला सकते हो, टॉप तो बिल्कुल नहीं कर सकते हो। मतलब कि आप जितनी बारीकी से करोगे और जितना जल्दी कर पाओगे उतना ज़्यादा अच्छा मार्क्स उठा सकते हो। तो गाइज अब बात करते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन की, अगर cheating possible है तो किस टाइप के Exams में पॉसिबल है। तो गाइज इसका सिंपल सा आंसर है कि आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन-कौन से एग्जाम में cheating कर पाते हो, क्योंकि ट्रिक तो लगभग सारे में सेम होंगे। अब देखो, जैसे मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। जैसे देखो गूगल फॉर्म्स के बारे में आपने सुना होगा। गूगल फॉर्म्स पे अगर एग्जाम दे रहे हो आप तो ये सब नॉर्मल जो है टेस्ट होते हैं गूगल फॉर्म पे। जैसे कि आपके कॉलेज का या फिर आपके स्कूल का कोई इंटरनल टेस्ट होता है, वो सारे चीज़ गूगल फॉर्म पे लिया जाता है। तो अगर आपको गूगल फॉर्म पे एग्जाम देना है तो उसमें ना तो कैमरा आपका ऑन रहता है और ना ही आपका माइक्रोफोन एक्सेस करते हैं वो लोग, और ना ही आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है। तो जाहिर सी बात है कि आप फ्रीडम हो हर चीज़ के लिए, आप आराम से उसमें cheating कर सकते हो। दूसरे फ़ोन से सर्च कर लो या फिर उसी फ़ोन में अगर रह करके आप सर्च करना चाहते हो तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर के उसको देख सकते हो। उस पर मैंने क्लियरली बताया हुआ है कि सिर्फ उसी फोन में, जिस फोन में आप एग्जाम दे रहे हो, उसी फोन को यूज करके कैसे आप cheating कर सकते हो बिना किसी दूसरे टैब में जाए हुए। और गाइज अगर गूगल फॉर्म पे आपके टीचर कैसे क्वेश्चन सेट करते हैं वो चीज़ अगर आप देखना चाहते हो तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उसका भी लिंक आपको यहाँ आई बटन पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर के उस वीडियो को देख सकते हो और एक्सपीरियंस कर सकते हो, सीख सकते हो कि आपके टीचर कैसे क्वेश्चंस को आखिर सेट कर रहे हैं। तो वो हो गया गूगल फॉर्म का। अब बात करते हैं दूसरे प्लेटफॉर्म की, जैसे कि Jio Meet, Google Meet, Microsoft Team और जूम। इसमें जो है आपका वीडियो कॉल जो है ऑन रहता है और उसके सामने आपको एग्जाम देना रहता है और सामने जो है आपके टीचर आपके ऊपर नजर रखते हैं। तो इन सारे Exams में आप उसी फोन से तो cheating नहीं कर सकते हो क्योंकि वो लोग स्क्रीन को रिकॉर्ड भी करते हैं और जब आपका स्क्रीन रिकॉर्ड होगा तो आपके स्क्रीन पे लिख करके आएगा रेड डॉट में कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग, जिसको देख करके आप समझ सकते हो कि आपके टीचर जो हैं आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो अगर आप कुछ हरकत करते हो तो टीचर आपका जो है बाद में भी उस पर ध्यान दे सकता है। अगर उस टाइम पे ध्यान नहीं दिया तो अगर बाद में भी वो वीडियो देखेगा तो उसको पता चल जाएगा कि आप उस समय पे कुछ हरकत कर रहे थे, तो वो आपका मार्क्स कट कर सकते हैं या फिर या फिर आपको एग्जाम से निकाल भी सकते हैं। कि मैं आपको एक एक करके टिप बताऊंगा और आपको क्लियरली सब कुछ समझ में आ जाएगा कि मैं बोलना क्या चाहता हूँ। तो चलो एक एक करके मैं आपको टिप बताता हूँ। तो गाइज अब बात करते हैं टिप नंबर वन की, जहां पे मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपके एग्जाम जो है वो प्रॉक्टर्ड एग्जाम है। तो प्रॉक्टर्ड एग्जाम में गाइज आपका जो वेब कैम है वो भी एक्सेस करेंगे वो लोग, आपका माइक्रोफोन भी एक्सेस करेंगे और आपके लैपटॉप या कंप्यूटर के स्क्रीन को भी वो लोग एक्सेस करेंगे। मतलब कि ऑन स्क्रीन आप क्या कर रहे हो वो चीज़ भी वो लोग देख पाएंगे और वेब कैम के थ्रू आप सामने क्या कर रहे हो, क्या बुक खोल के तो नहीं लिख रहे हो, ये सब चीज़ पे भी वो लोग नज़र रखेंगे। तो अभी मैं आपको टिप नंबर वन बताने वाला हूँ। तो देखो, मान लो ये आपका कंप्यूटर है, यहाँ पे आपका वेब कैम है, तो आप ये वेब कैम के बगल में यहाँ पे चीट लिख करके यहाँ पे लगा सकते हो। तो ये वेब कैम जो है कुछ दूरी के बाद वो कैप्चर करना स्टार्ट करेगा ना। अगर वेब कैम के बाजू में ही अगर आप लगा देते हो चीट को तो वहां से आप देख करके चीट कर सकते हो। फार्मूला वगैरह कुछ भी लिख दिए हो आप तो वहां से देख करके चीट कर सकते हो। आप चीट पे देखने के लिए कहाँ पे देखोगे तो ऑन स्क्रीन देखोगे, स्क्रीन पे देखोगे तो स्क्रीन पे देखोगे तो टीचर को क्या लगेगा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, तो उसको कोई भी शक नहीं होगा। तो गाइज अब बात करते हैं दूसरे टिप की। तो गाइज दूसरा टिप ये है कि आप किसी भी तरह का बुक या चीट आप यहाँ पे अपने थाई पे रख सकते हो, मतलब कि टेबल के नीचे जो आपका पैर रहेगा वहाँ पे रख सकते हो और रख करके ऐसे देख करके लिख सकते हो। लेकिन इसमें आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। गाइज वो जो सॉफ्टवेयर है वो एआई बेस्ड है। अगर आप ज़्यादा देर तक नीचे देखोगे तो वो उसको डिटेक्ट करेगा। मतलब कि अगर आप यहाँ पे टाइप कर रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो तो ऐसा करके एक बार देख लीजिए, बस फॉर्मूला आपने देखा और आपने फिर अपना काम करना स्टार्ट कर दिया। मतलब कि ज़्यादा देर तक आप नीचे नहीं देख सकते हो। ये टिप नंबर टू था। सिर्फ जो छोटे मोटे फॉर्मूले होते हैं उसको आप यहाँ पे लिख कर रख सकते हो। मतलब कि देखो आपने कुछ पार्ट को वहाँ पे स्क्रीन पे चिपकाया हुआ है और कुछ पार्ट को यहाँ पे थाई पे रखा हुआ है। दो तरह का आपको टिप मिला तो ये चीज़ आप यूज कर सकते हो, तो कहीं ना कहीं आपको ये हेल्प जरूर करेगा। और अब बात करते हैं तीसरे टिप की। तो गाइज अब बात ये है कि आप क्या कर सकते हो अपने फ़ोन को, जैसे मान लो ये लैपटॉप है, ये लैपटॉप का यहाँ पे स्क्रीन है और यहाँ से कीबोर्ड स्टार्ट है, तो आप क्या करो अपने फ़ोन को यहाँ पे रख दो। मतलब कि जो आपका लैपटॉप का स्क्रीन है वहाँ पे उसको सपोर्ट डाल करके खड़ा कर दो फ़ोन को, और वहाँ पे आप गूगल सर्च कर सकते हो और टीचर को यही लगेगा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो या फिर कुछ टाइप कर रहे हो, क्योंकि ये जो डेस्कटॉप की स्क्रीन है और फ़ोन जो है आपका यहाँ पे लगा हुआ है, तो वो चीज़ वेब कैम में नहीं आएगा। आपका फ़ोन जो है वेब कैम में बिल्कुल नहीं आएगा और आप वहाँ से गूगल सर्च भी कर सकते हो, क्योंकि आपका फ़ोन है, आप फ़ोन में गूगल सर्च कर सकते हो। ये तीसरा टिप था जो कि ये कमाल की है। और गाइस टिप नंबर फोर, इस टिप में क्या करना है कि आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के पीछे एक और दूसरा कंप्यूटर या लैपटॉप रख सकते हो अगर है तो। मतलब कि ये जो टिप है वो ऑप्शनल है, अगर आपके पास है एक्स्ट्रा कंप्यूटर या लैपटॉप, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप दूसरे टिप को फॉलो कर सकते हो। और गाइज अब बात करते हैं टिप नंबर फाइव की, और ये जो टिप है ये मेरे एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया है, तो मैं आपको बताता हूँ कि ये टिप है क्या। तो गाइज इस टिप में आप क्या कर सकते हो, अपने फ़ोन को यहाँ पे अपने पॉकेट में डाल सकते हो, फ्रंट पॉकेट में, और वीडियो कॉल कर सकते हो आप अपने किसी भैया को या फिर किसी फ्रेंड को जो फ्री हो। और आप ईयरबड जो है वो कान में लगा लो और क्या करो, उसको वीडियो कॉल करोगे तो आपके स्क्रीन पे जो भी क्वेश्चंस दिख रहे हैं वो उसको दिखेंगे और वो वहाँ से आपको आंसर बताएगा। और आपके कान में ईयरबड्स है, आप सुन करके आराम से लिख सकते हो। ये चीज़ आपको वेब कैम में नहीं आएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि क्या आपकी यूनिवर्सिटी यहाँ पे फ़ोन रखने की परमिशन देगी? मुझे जहाँ तक लगता है नहीं देगी, यही एक प्रॉब्लम है। इसलिए आप एग्जाम की जितनी भी इंस्ट्रक्शंस है उसको ध्यान से पढ़ो और देखो कि क्या ऐसे चीज़ों को मना किया गया है। अगर नहीं किया गया है तो आप ये चीज़ को रख सकते हो, और ये जहाँ तक मुझे लगता है सबसे बेस्ट ऑप्शन है अगर आपके इंस्ट्रक्शंस में ऐसा कुछ नहीं बोला गया, मतलब मना नहीं किया गया है तो। लेकिन गाइज ये ट्रिक जितना अच्छा लग रहा है उतना ही रिस्की भी है, क्योंकि अगर आपके टीचर को ज़रा सा भी शक होता है तो वो आपके एग्जाम को कैंसिल भी कर सकते हैं। मतलब तो गाइज अब बात करते हैं टिप नंबर सिक्स की। तो गाइज छठा ट्रिक ये है कि आप अपने किसी फ्रेंड को या फिर अपने भैया को उसी रूम में रखो जिस रूम में आप बैठ के एग्जाम दे रहे हो, और वो जो है आपके कंप्यूटर के थोड़े पीछे रहेंगे। तो गाइज ये जो ट्रिक है ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। देखो ये लैपटॉप है, यहाँ पे कैमरा है, तो ये अगर लैपटॉप है, इस लैपटॉप के अगर साइड में, अगर थोड़े से पीछे साइड में अगर आपके भैया या फिर आपका कोई एक फ्रेंड रहता है और वो ऐसे झांक करके अगर देखता है तो उसको तो स्क्रीन पे क्या क्वेश्चन लिखे हुए हैं वो चीज़ दिख जाएंगे, लेकिन कैमरा में वो नहीं आएगा। तो इससे क्या होगा कि आपके स्क्रीन पे क्या क्वेश्चंस दिख रहे हैं वो देख करके आपको बुक खोल करके पीछे से दिखा सकता है और आप आराम से लिख सकते हो। और गाइस अब बात करते हैं सातवें नंबर टिप्स की, जिसमें आप उठ करके कहीं और भी जा सकते हो और आ करके फिर बैठ के अपना एग्जाम फिर से लिख सकते हो। तो गाइज उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपना वाईफाई को डिस्कनेक्ट कर देना होगा। आपका वाईफाई डिस्कनेक्ट होगा मतलब आपका एग्जाम डिस्कनेक्ट हो जाएगा, डिस्कनेक्ट होगा मतलब कि आपका एग्जाम वहीं रुक जाएगा। तो गाइज बेसिकली होता यह है कि वाईफाई की जो कनेक्टिविटी होती है वो कभी-कभी फ्लक्चुएट करती है और कभी-कभी आपका सिस्टम जो है डिस्कनेक्ट भी होता है। तो इस चीज़ को यूनिवर्सिटी वाले समझ सकते हैं, तो वो लोग समझ सकते हैं कि हाँ यार नेटवर्क का प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसलिए क्या पता आपका एग्जाम जो है रिकनेक्ट हो जाए। तो ये चीज़ अगर आपके इंस्ट्रक्शंस में लिखा हुआ है कि अगर आपका इंटरनेट जो है काम करना बंद कर दे बीच में तो आपका क्या एग्जाम कैंसिल हो जाएगा या रिकनेक्ट हो जाएगा फिर से जब कनेक्शन फिर से वापस आएगी तो। लेकिन ऐसा अगर इंस्ट्रक्शंस में बोला गया तभी इस चीज़ को ट्राई करना। अब गाइज बात करते हैं टिप नंबर आठ की, जो लास्ट है बट नॉट द लिस्ट. और ये जो टिप है ये बहुत ही कमाल का है, अलग है। तो इस चीज़ को मैं आपको बताता हूँ। देखो तो गाइज देखो, मैं सीधा सीधी आपको टिप्स देना चाहूंगा कि आप अपनी एक्स को कॉल करो और कॉल करके पूछो कि चीट कैसे करते हैं, क्योंकि उससे अच्छा कहाँ कोई चीट कर पाएगा। एक मिनट रुको, मैं खुद कॉल करता हूँ। हाँ हेलो डायन, हाँ हेलो, हुआ क्या? कुछ नहीं, मैं क्या बोल रहा था कि कल मेरा एग्जाम है, तो यार चीट कैसे करते हैं बताना, तू तो चीट करने में एक्सपर्ट है ना।
चलो ये तो हो गई मजाक की बात। तो गाइज फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारे tricks जो हैं बहुत अच्छे लगे होंगे, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दो, और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और बेल आइकन दबाओ ताकि कोई भी वीडियो आप मेरे तरफ से मिस ना करो। तो चलो मिलते हैं ऐसे ही एक शानदार वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।